नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education आपके लिए job से रिलेटेड अपडेट लेके आया है और इस वीडियो में जो है हम लोग आपके साथ sports officer, junior assistant, junior accountant की कहाँ पे वैकेंसी निकली है, कौन अप्लाई करेगा, कैसे अप्लाई करेंगे, इसकी चर्चा करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अगर चैनल पे पहली बार जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को ऑन जरूर कीजिएगा ताकि डेली आपके पास सारे हिमाचल के job से रिलेटेड अपडेट पहुँचते रहें। स्टार्ट करते हैं आज की नोटिफिकेशन के साथ। तो पहली जो नोटिफिकेशन है वो iit mandi की तरफ से जारी की है। तीस सितंबर की ये नोटिफिकेशन रहेगी। अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है इसमें अट्ठाईस अक्टूबर रखी गई है। जो पहली वैकेंसी हम लोग आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं ये स्पोर्ट्स ऑफिसर की वैकेंसी रहेगी। सेंटर पे स्केल के हिसाब से लेवल टेन पे इनको जो पे स्केल है वो दिया जाएगा। एज लिमिट की बात करें तो फोर्टी ईयर्स रखी गई है। टोटल नंबर ऑफ पोस्टों की बात करें तो दो रखी गई है। दो की दो पोस्टें जो है जनरल ओपन के लिए रखी गई है, मतलब कोई भी अभ्यर्थी जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें जो है आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए physical education में, या फिर मास्टर डिग्री होनी चाहिए स्पोर्ट्स साइंस में, लेकिन साथ में कम से कम आपके पास पचपन परसेंट मार्क्स होने अनिवार्य रहेंगे। और इसके साथ साथ आपके पास रिकॉर्ड आपका होना चाहिए, आपने रिप्रेजेंटेशन की हो इंटर यूनिवर्सिटी में या कॉलेज के इंटर यूनिवर्सिटी कंपटीशन में या स्टेट में या नेशनल लेवल चैम्पियनशिप में। एडमिन स्टोर एडमिन स्पोर्ट्स सेक्शन में ये आपकी रिक्रूटमेंट की जाएगी। और एक्सपीरियंस आपके पास, या तो आप अगर ये ऊपर वाला क्राइटेरिया आप फुलफ़िल नहीं करते हैं तो नीचे वाला क्राइटेरिया आपके पास फुलफ़िल होना चाहिए, आप क्वालिफाइड होने चाहिए नेशनल लेवल टेस्ट जो कि कंडक्ट किया जाता है यूजीसी की तरफ से, उसके वो आपके पास क्लियर होना चाहिए, वो पास होना चाहिए। Physical fitness test according to UGC UGC regulation और साथ में टेन ईयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो अगर आप कोई इसमें से क्राइटेरिया को फुलफ़िल करते हैं दोनों में से किसी एक को, तो आपकी जो रिक्रूटमेंट है आप इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। और आपको बता देते हैं कि ये दोस्तों जो job है REGULAR job है, REGULAR job है। पहले आपको प्रोबेशन पे रखा जाएगा वन ईयर के लिए, उसके बाद आपका फर्दर एक्सटेंड भी हो सकता है प्रोबेशन पीरियड, लेकिन प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट करने के बाद जो है आपको इसमें रेगुलाइज्ड कर दिया जाएगा। अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन रहेगा, उसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको इनको अप्लाई करने के जो एप्लीकेशन लिंक है वो भी मिल जाएंगे। फ़ीस जो है इसके लिए, इस पोस्ट के लिए वन थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है, जो आपको एस बी आई के इस अकाउंट नंबर पे सेंड करनी होगी। और साथ में जो है आप इसका ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह मेंशन करेंगे जब आप इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे। तो ये हमारा पहले job से रिलेटेड अपडेट था। दूसरा जो अपडेट है ये भी iit mandi की तरफ से ही जारी किया गया है। तीस सितंबर का ही ये भी नोटिफिकेशन रहेगा। लास्ट डेट अप्लाई करने की अट्ठाईस अक्टूबर रहेगी। इसमें जूनियर की असिस्ट जूनियर अकाउंटेंट की टोटल आठ पोस्टों के लिए भर्ती हो रही है। जूनियर असिस्टेंट की जो है पच्चीस पोस्टों के लिए भर्ती हो रही है। कुल मिला के तैंतीस पोस्टों के लिए ये भर्तियाँ निकली है।
इसमें जो है डिफरेंट कैटेगरी की आप देख सकते हैं, रोस्टर वाइज जो वैकेंसीज निकाली गई है, तो कौन सी वैकेंसी सॉरी कौन सा रोस्टर किस कैटेगरी के लिए ये आप स्क्रीन पे इस वक्त देख सकते हैं। जूनियर अकाउंटेंट की पोस्ट के लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखी गई है वो BCom रखी गई है। BCom है अगर आप और आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास BCom नहीं है, एम कॉम है, तो आपको जो है एक साल के एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर आप एम कॉम पास है अगर कम से कम पचपन परसेंट मार्क्स के साथ, तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। जूनियर असिस्टेंट की बात करें तो इसमें भी यही एसेंशियल क्वालिफिकेशन में बताया गया कि आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए कम से कम पचपन परसेंट मार्क्स के साथ, और साथ में जो है आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन की नॉलेज होनी चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास मास्टर डिग्री है तो जो एक साल की एक्सपीरियंस है उसमें रिलैक्सेशन दी गई है। एक्सपीरियंस इसमें भी मांगा गया है, लेकिन ये डिज़ायरेबल में रहेगा, अगर आपके पास नहीं भी है तो भी चलेगा। इसको भी अप्लाई करने का जो प्रोसेस है दोस्तों वो ऑनलाइन है, वो आप हमारी वेबसाइट से W W W him dash India dot com से इसकी कंप्लीट पी डी एफ डाउनलोड कर लेंगे, वहाँ आपको अप्लाई लिंक भी मिल जाएगा। इसमें भी जो आपको एप्लीकेशन फ़ीस है ऑनलाइन इसके खाते में भेजनी होगी। जो फ़ीस है वो जनरल के लिए पाँच सौ रुपया और ई डब्ल्यू एस के लिए भी पाँच सौ, ओ बी सी के लिए four hundred, S C S T women के लिए जो है थ्री हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। तो ये दोस्तों अगर आप दोनों पोस्टों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो दोनों पोस्टों के लिए अलग अलग से आपको अप्लाई करना होगा। तो ये हमारा आज का job से रिलेटेड अपडेट था। जैसे और अपडेट मिलेंगे उसको भी आपके साथ शेयर जरूर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को ऑन जरूर कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.